कविता के अनेक रंगों को समर्पित है नई धारा रेडियो की प्रस्तुती प्रति दिन एक कविता कीजिए अपने हर दिन की शुरुवात एक कविता के साथ। आज सुनिए कुमार विकल की लिखी कविता दो पहर का भोजन सुनिए ये कविता मेरी याने आरति की आवाज में दुख को सहना कुछ मत कहना बहुत पुरानी बात है दुख सहना पर सब कुछ कहना यही समय की बात है दुख को बना के एक कबूतर बिल्ली को अर्पित कर देना जीवन का अपमान है दुख को आँख गूर कर देखो अपने हत्यारों को परखो और समय आते ही उस पर पूरी ताकत संचे करके ऐसा जड़पो भीगी बिल्ली सावे भागे तुम पीछे वै आगे आगे दुख को कविता में रो देना ये कविता की रात है दुख से लड़कर कविता लिखना गुरिल्ला शुरुआत है आज की कविता को आप पॉड़कास्ट के शो नोट्स में पढ़ सकते हैं आप जहां भी प्रती दिन एक कविता सुन रहे हैं वहां अपने कॉमेंस शेर करना न भूले अगर आप चाहते हैं कि नई धारा रेडियो की ये प्रस्तती हर सुबह आपके वाट्साप पर आ जाए तो हमें इस नंबर पर मेसेज भेजें 74287 75376 कल एक और कविता के साथ फिर मिलेंगे